बच्चों नमस्कार, welcome to my YouTube channel technical Rakesh sir ITI। सबसे पहले तो जिस बच्चे ने भी अभी तक अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वह इस अपने channel technical Rakesh sir ITI को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जो हम नेक्स्ट वीडियोस हैं उनमें अब बात करने वाले हैं कि अगर आपकी प्लेसमेंट किसी कंपनी में हो जाती है तो Finance Executive ट्रेड के दौरान आपको कंपनी में किस तरह से कार्य करना है। और ये वीडियो आपको तभी मिल पाएंगी अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा होगा, क्योंकि हम जिस ट्रेड से पढ़ते हैं अगर हमें उस ट्रेड की प्रैक्टिकल नॉलेज हो तभी हम कंपनी में कामयाब हो पाएंगे। इसलिए तो बच्चों आज हम स्टार्ट करते हैं टैली के सॉफ्टवेयर के बारे में। पहले हम देखेंगे कि इस सॉफ्टवेयर की क्या महत्व है इंडस्ट्रीज़ में। तो आज हम बात करते हैं tally E R P nine, tally का परिचय, इंट्रोडक्शन करेंगे बच्चों हम आज टैली सॉफ्टवेयर की। तो बच्चों किसी भी Business को ठीक ढंग से चलाने के लिए व लाभ कमाने के लिए आवश्यक है कि हम उसका तरीके से हिसाब किताब रखें। पहले हम यह कार्य पेन कॉपी की मदद से मैनुअली किया करते थे, लेकिन अब यह सभी कार्य कंप्यूटर की मदद से किए जाते हैं। तो बच्चों पहले जिस कार्य को करने में पूरा दिन लग जाया करता था, अब वह कार्य कंप्यूटर की मदद से बिना ही किसी गलती के मिनटों में हो जाता है। तो बच्चों कंप्यूटर पर कार्य करने के लिए हमें किसी न किसी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है और यह टैली भी हमारा एक अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर ही है। टैली अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की सबसे बढ़िया बात क्या है कि इस पर काम करना बहुत ही आसान है, जिसमें बहुत ही आसानी से अकाउंटिंग की जाती है और इंडिया से बाहर भी इसका उपयोग किया जाता है। तो हम आपको भी सिखाएंगे कि टैली ई आर पी नाइन में कैसे कार्य करते हैं। तो बच्चों हमें इतना कुछ क्लियर हो चुका है। आगे हम इसका उद्देश्य देखते हैं कि टैली को सीखने का हमारा उद्देश्य क्या है, हमारे ऑब्जेक्टिव क्या हैं। तो सबसे पहले हम कॉमर्स तथा बिना कॉमर्स बैकग्राउंड वाले व्यक्तियों को कंप्यूटर अकाउंटिंग सिखाना। टैली सिखाने का हमारा पहला उद्देश्य तो यह है कि जो कॉमर्स बैकग्राउंड के या बिना कॉमर्स बैकग्राउंड के व्यक्ति हैं उनको कंप्यूटर अकाउंटिंग सिखाई जाए। जो कॉमर्स के विद्यार्थी हैं या कॉमर्स बैकग्राउंड के विद्यार्थी हैं उनको तो कुछ बेसिक चीज़ें हैं वो पता होती हैं, उनके लिए इस पर काम करना आसान होता है। पर हमारा उद्देश्य है कि जो बिना कॉमर्स बैकग्राउंड के व्यक्ति हैं या विद्यार्थी हैं वो भी इस वीडियो को देखकर टैली पर काम करना सीख लें।
और बच्चों, जो हमारा दूसरा उद्देश्य है वह है रोजगार प्राप्ति में सहायता प्रदान करना। ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा पढ़ाई नहीं कर पाए हैं वो भी कंप्यूटर अकाउंटिंग अगर सीख लेते हैं तो अकाउंटिंग का काम कर सकते हैं। इस प्रकार से टैली जो है उनकी रोज़गार प्राप्त करने में मदद करती है, क्योंकि पहले मैनुअल अकाउंटिंग होती थी तो जो शुरू से मैनुअल अकाउंटिंग करते आए हैं ऐसे लोगों को अब कंप्यूटर पर अकाउंटिंग करना थोड़ा सा मुश्किल लगता है। हालांकि उनको अकाउंटिंग कैसे करना है ये आता है, पर कंप्यूटर पर अकाउंटिंग कैसे किया जाए या टैली सॉफ्टवेयर का उपयोग कैसे किया जाए ये उनको नहीं आता है। तो उनको भी इसमें सहायता मिल जाए, ये हमारा उद्देश्य है। और साथ ही यदि कोई हमारा अपना छोटा मोटा Business है उसकी अकाउंटिंग हम खुद कर सकें, उसमें भी यह मदद करेगी। तो बच्चों आगे हम देखेंगे base of teaching Tally, Tally सिखाने का आधार क्या है। यहाँ पर टैली सिखाने का जो आधार हमने बनाए हैं उसमें सबसे पहला है सिंप्लिसिटी, सरलता। हमने कोशिश की है कि टैली को एक सिरे से न सिखा करके जो सरल चीज़ें हैं उनको पहले लिया जाए। जिस तरह से कि स्कूल में जब छोटा बच्चा जाता है और ए बी सी डी लिखना सिखाई जाती है तो उसको शुरू से ए से लेकर जेड तक न सिखाकर जो अक्षर उसके लिए आसान होते हैं उसे पहले सिखाए जाते हैं और जो कोई कठिन है उसे बाद में सिखाया जाता है। इसी तरह से हमने भी टैली सिखाने के आधार सरलता को रखा है कि जो चीज़ें सरल हों वो पहले सिखाई जाएं और जो मुश्किल हों उनको हम बाद में देखते हैं। दूसरी चीज़ है कि उस कार्यक्रम में हमने थोड़ा सा हो सकता है लॉन्ग रूट लिया है बजाय शॉर्टकट को अपनाने में, जिसमें कठिनाइयाँ या कॉम्प्लिसिटी ज़्यादा आएँ। हमने कोशिश की है कि भले ही थोड़ा लंबा रास्ता हो पर आसान हो और जहाँ पर आपको काम करना थोड़ा सा सरल लगे ताकि आपको टैली सॉफ्टवेयर पर काम करना मुश्किल न लगे, जिससे कि हमारा तीसरा आधार भी यहाँ पर आ जाता है, वो है इसको भयरहित बनाना। टैली पर काम करने में आपको डर न लगे, घबराहट न हो या ऐसा न लगे कि टैली सीखना बहुत मुश्किल काम है। इसके लिए हमने ये आधार चुने हैं कि यह सिंपल हो, ज़्यादा विस्तारित हो, जिसमें कि अच्छी तरह से चीज़ें सिखाई गई हैं, भले ही उसमें थोड़ा सा ज़्यादा समय लगे और अनंत तरीके से उसे सिखाया जा सके। तो बच्चों आगे हम बात करते हैं, हम आपको टैली किस किस लेवल तक की सिखाएंगे। जैसा कि टैली सिखाने के लिए हमने आधार बनाया है सरलता या सिंप्लिसिटी को, इसीलिए टैली सिखाने के लिए हमने इसे अलग-अलग स्तर में बांट दिया है। सबसे पहला है बेसिक लेवल।
बेसिक लेवल में हम जितनी भी चीज़ें हैं उनका एक परिचय आपको दे देंगे ताकि आप जान सकें कि इस अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को यदि हमको यूज़ करना है तो क्या-क्या चीज़ें इसमें हैं, जो बेसिक टर्मिनोलॉजी हैं वो क्या है और किस तरह से अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर काम करता है। और बेसिक लेवल पर आप चीज़ें सीखेंगे तो आपको ये भी पता चलेगा कि टैली सॉफ्टवेयर को यूज़ करना इतना कठिन नहीं है, बड़ा आसान है। पर यहाँ पर हम बहुत ज़्यादा गहराई में नहीं जाएंगे, दूसरे लेवल हम देखते हैं। तो जो बच्चों हमारा दूसरा लेवल है वह है इंटरमीडिएट लेवल। इस लेवल पर वो सारे काम आ जाएंगे अकाउंटिंग के जो कि एक अकाउंटेंट के तौर पर रेगुलरली आपको करने होते हैं, और जिस तरह से किसी भी बिजनेस का अकाउंट मेंटेन करना होता है वो सारी चीज़ें आप इस लेवल पर सीख सकेंगे। बच्चों तीसरा लेवल है एडवांस लेवल। ये मैनेजरियल लेवल पर काम आने वाली चीज़ें इसमें शामिल होंगी और विशेष तौर पर ये उन्हीं लोगों के लिए है जिनको बिजनेस को पूरा सुपरवाइज करना है या उनको मैनेज करना है। इस लेवल पर जो भी उलझन भरी रिपोर्ट हैं उन रिपोर्ट्स को बनाना, उनका अध्ययन करना और इस तरह की एडवांस चीज़ें इसमें शामिल होंगी। तो बच्चों यह सिर्फ एक इंट्रोडक्शन थी और यह जो टैली सॉफ्टवेयर है ये हमें हमेशा काम आएगा हमारी लाइफ में, चाहे हम किसी भी कंपनी में अकाउंटिंग की जॉब करें। इसलिए दोबारा फिर टैली को अच्छे से समझ लें। जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को सुनने के लिए धन्यवाद।